दोस्तों आज के इस क्लास में आप लोग का स्वागत है। आज के इस क्लास में हम बात करेंगे बिहार बोर्ड एग्जाम के लिए हिंदी 100 मार्क्स जो आपको पढ़ना है, उसमें चैप्टर आपका जो थर्ड है, थर्ड नंबर यानी तीसरे नंबर जो आपका चैप्टर है यानी संपूर्ण क्रांति, इस चैप्टर के सारांश को हम लोग बहुत ही प्यार से बहुत ही अच्छे तरीके से समझेंगे। और आप यकीन मानिए कि आप अगर इस क्लास को अगर अच्छे से देखते हैं, अपने लाइफ से अगर ये 15 मिनट 20 मिनट का समय निकाल के अगर आप इस लेक्चर को देख लेते हैं, ये चैप्टर आपका क्लियर हो जाएगा। आपके एग्जाम में अक्सर ऐसा सवाल सुनने को मिलता है, देखने को मिलता है कि आपको बोला जाता है कि अ, संपूर्ण क्रांति पाठ का सारांश लिखिए, संपूर्ण क्रांति पाठ का भावार्थ लिखिए, संपूर्ण क्रांति पाठ में जयप्रकाश नारायण जी क्या बतलाना चाहते हैं। तो ये सारा सवाल आपके एग्जाम में अक्सर देखने को मिलता है। अगर आप इस क्लास को देख लेते हैं तो निश्चिंत आप हो जाइए और निश्चित रूप से आपको ये सारे क्वेश्चंस का जवाब आपको इस एक वीडियो में आपको मिल जाएगी। तो ध्यान लगा के देखिएगा, आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट यहाँ पे वीडियो है और ऑलमोस्ट 5 मार्क्स आपके बिहार बोर्ड परीक्षा क्लास ट्वेल्थ में आने वाली है, तो इसलिए ध्यान देके आपको देखना ही है। ओके, चलिए तो स्टार्ट करते हैं, लेकिन फटाफट सारे लोग वीडियोस को लाइक कर लीजिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। रेगुलरली यहाँ पे आपको ऐसी वीडियोस मिलते चलेगा, ठीक है। तो निश्चित रूप से सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अभी चलिए यहाँ पे बात करते हैं चैप्टर थर्ड अपना कौन सा है। चैप्टर थर्ड का नाम है संपूर्ण क्रांति। क्या है, क्या है नाम? संपूर्ण क्रांति। जिसको लिखे कौन है? जिसको लिखे है अपना जयप्रकाश नारायण। कौन? जयप्रकाश नारायण, जेपी, ठीक है, जय जे जयप्रकाश नारायण, जेपी नारायण इनको बोला जाता है, ठीक है, जेपी नारायण इनको बोला जाता है। यहाँ पे इनकी तस्वीर भी लगी हुई है। यही जो है अपना जयप्रकाश नारायण जी है जिन्होंने संपूर्ण क्रांति यहाँ पे लिखे हैं। एक तरीके से ये क्या है, संपूर्ण क्रांति एक भाषण है, ठीक है, भाषण है जो कि इन्होंने पटना में दिया था। कब दिया था? 5 जुलाई 1974 को। कहाँ पे? पटना में, पटना के गांधी मैदान में इन्होंने भाषण दिया था, ठीक है। और वही भाषण का एक अंश है, भाषण से लिया गया यहाँ पे ये है पूरा संपूर्ण क्रांति, ठीक है। तो अपना इनका जन्म कब होता है, निधन कब होता है, ये सारा याद रखना है, क्योंकि इससे ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस आपके एग्जाम में देखने को मिलती है। तो देखिए इनका जन्म होता है 11 अक्टूबर 1902 को। 11 अक्टूबर 1902 को इनका जन्म होता है। कहाँ पे होता है? सिताब दियारा गांव में इनका जन्म होता है। कहाँ पे होता है? सिताब दियारा गांव में इनका जन्म होता है। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अक्सर आप देखते होंगे आपके एग्जाम में ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन में पूछा जाता है कि जयप्रकाश नारायण का जन्म जो है कहाँ हुआ था, तो सिताब दियारा गांव, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद इनका निधन कब होता है, कहाँ होता है? आठ अक्टूबर उन्नीस सौ उनासी को आ, इनका जो है निधन होता है। 1979 को <coughs> इनका निधन होता है। कहाँ पे? पटना में।
पटना में इनका निधन होता है। तो ये यहाँ पे इनके बारे में कुछ था। साथ ही साथ आपको दो और चीज याद रखना है कि इनके माता का क्या नाम है, तो माता का नाम है फूल रानी, ठीक है, माता का नाम फूल रानी, और पिता का नाम क्या है, पिता का नाम है हरसू दयाल, ठीक है। तो यहाँ पे ये दो चीज और एक्स्ट्रा आपको इस चैप्टर में याद करके रखना है, क्योंकि अक्सर इनके पिता के बारे में ज्यादा बार पूछा गया है, ठीक है, पिता के बारे में ज्यादा बार पूछा गया है, हरसू दयाल, ठीक है। तो यहाँ पे संपूर्ण क्रांति से अपन लोग ये जाने कि संपूर्ण क्रांति के रचनाकार कौन है, तो मतलब यहाँ पे जयप्रकाश नारायण जी, और बेसिकली ये रचना नहीं है, ये एक भाषण है, ठीक है, भाषण का एक अंश है जो इन्होंने भाषण दिया था 5 जुलाई 1974 को पटना में, पटना के गांधी मैदान में, बस उसी का इस अंश है संपूर्ण क्रांति। इनका जन्म 11 अक्टूबर 1902 को और निधन जो है 8 अक्टूबर उन्नीस सौ उनासी को इनका हुआ था, ठीक है। तो ये बस आपको याद रखना है, माता फूल रानी और पिता हरसुदयाल। चलिए अब हम लोग यहाँ पे सारांश यानी समरी को देखना शुरू करते हैं, ठीक है, सारांश यानी समरी को देखना शुरू करते हैं। अब आपको पूरे अच्छे से आपका माइंड कंसंट्रेट होना चाहिए, पूरा फोकस होना चाहिए यहाँ पे लेक्चर पे, और आप अच्छे से मन शांत करके देखिए, यकीनन आपको सारा चीज समझ में आ जाएगी। अ, मुझे जहां तक ऐसा लगता है कि आप अगर अच्छे से देखेंगे, अच्छे से समझेंगे तो। और आप अगर कहीं से पहले से समरी सारांश इसका देख चुके हैं तो आप एक बार इसको देखिए, और अगर आप ये देखिए और जो आपको आसान लगे उसको आप अच्छे से ध्यान में रखिएगा, याद रखिएगा, ठीक है। क्योंकि एक अच्छे तरीके से प्रॉपर वे में लिखना, अगर आप इस तरीके से लिखेंगे तो ऑब्वियसली आपको 5 पे 5 मार्क्स मिल जाएगा, नो डाउट, ठीक है। और अभी चलिए स्टार्ट करते हैं। देखो अ, इसका सारांश का मतलब क्या होता है, संपूर्ण क्रांति जो पूरा पार्ट है उसको हम लोग एक शॉर्ट वे में लिखना है, एग्जाम में बोला जाता है शॉर्ट वे में आपको लिखना रहता है, जरूरी नहीं है कि 10 पन्ना उठा के लिख दिए इसको, मार्क्स उतना ही मिलेगा, ठीक है। तो अभी चलो यहाँ पे देख लेते हैं, अ, इसके सारांश को। तो प्रस्तुत पाठ में लोकनायक जयप्रकाश नारायण द्वारा दिए गए ऐतिहासिक, अ, भाषण का एक अंग है। क्या है? भाषण का एक अंग है। अ, जयप्रकाश नारायण को हम लोग लोकनायक के नाम से जानते हैं। क्या चीज नाम से? लोकनायक के नाम से हम लोग इनको जानते हैं। तो ये चीज आप ध्यान में रखिएगा, इनको जयप्रकाश नारायण जी को लोकनायक के नाम से भी जाना जाता है और उनके द्वारा दिया गया ऐतिहासिक भाषण का एक अंश है, ठीक है, एक अंग है अपना संपूर्ण क्रांति, जिसे उन्होंने 5 जून 1974 को पटना के गांधी मैदान में दिया था। और ये भाषण कब दिए थे? ये भाषण, ऐतिहासिक भाषण जो है उन्होंने 5 जून 1974 को पटना के गांधी मैदान में दिए थे। भाषण को सुनने के लिए लाखों की संख्या में, अ, लोग पूरे प्रदेश से आए थे, अ, जिसमें युवा का बोलबाला था। और जो भाषण इन्होंने दिया था 5 जुलाई 1974 को पटना के गांधी मैदान में, उसको सुनने के लिए लाखों संख्या में लोग, अ, पूरे प्रदेश से आए थे। कहाँ पे? पटना के गांधी मैदान में। और जिसमें युवाओं की संख्या बहुत ज्यादा था, तो मतलब कह सकते हैं युवाओं का बोलबाला था। आगे यहाँ पे है, इसी में आपको लिखना होगा ऐसे, नारायण जी कहते हैं, नारायण जी कहते हैं कि अगर, अगर दिनकर जी और रामवृक्ष बेनीपुरी जी होते तो उनकी कविता भारत के नवनिर्माण के लिए क्रांति का कार्य करती, लेकिन आज वो हमारे बीच नहीं है। यहाँ पे नारायण जी, जयप्रकाश नारायण जी कहते हैं कि अगर दिनकर जी और राम वृक्ष बेनीपुरी जी होते तो उनकी कविता भारत के नवनिर्माण के लिए क्रांति का कार्य कर, करती, लेकिन वह आज हमारे बीच नहीं है। आ, आगे उन्होंने क्या, उन्होंने बोला है कि जयप्रकाश नारायण जी कहते हैं, जयप्रकाश नारायण जी कहते हैं यह नेता बनने की जिम्मेदारी जो है मैंने मांग के नहीं लिया है, मैंने ऐसा नहीं है कि किसी को बोला है कि मुझे ही नेता चुनो, ठीक है, तो ऐसा नहीं है, मैं मांग के ये जो है ना जिम्मेदारी नहीं लिया हूँ, मुझे यह जिम्मेदारी युवा पीढ़ी द्वारा सौंपी गई है। युवा पीढ़ी चाहती है कि ये जिम्मेदारी जो नेता का है ये जिम्मेदारी मैं ही उठाऊं, ठीक है। वह कहते हैं कि मैं नाम का, मैं नाम का जो हूँ नेता नहीं बनूंगा। जयप्रकाश नारायण जी कहते हैं कि मैं सिर्फ, मैं सिर्फ नाम का नेता नहीं बनूंगा, आ, मैं सबकी बात सुनूंगा, लेकिन अंतिम जो है, लेकिन अंतिम फैसला मेरा होगा। ये कहते हैं कि मैं सिर्फ नाम का नेता नहीं बनूंगा। एक तो सबसे पहली बात ये बोले हैं कि मैं जो हूँ, ये <coughs> जो जिम्मेदारी है मैं मांग के नहीं लिया हूँ, ये जिम्मेदारी जो है मुझे युवा पीढ़ी द्वारा सौंपी गई है, युवा युवा पीढ़ी चाहती है कि मैं इसका जिम्मेदारी उठाऊं। और साथ ही साथ ये कहते हैं कि आ, मैं जो हूँ ना ये बस नाम का नेता नहीं बनूंगा, बल्कि आ, मैं सबकी बात सुनूंगा, सबकी बात सुनूंगा, लेकिन अंतिम फैसला मेरा होगा जिसे सभी लोगों को मानना होगा, तब मैं इस जिम्मेदारी को, जिम्मेदारी को उठाऊंगा, ठीक है। आगे लिखना होगा आपको इस तरीके से। <coughs> देखिए, लेखक ने अपने परिवार की गरीबी के बावजूद अमेरिका में अपने बलबूते पर पढ़ाई की तथा वापस आकर कांग्रेस में शामिल हुए। ऐसा नहीं है कि इनके परिवार में इनको बहुत ज़्यादा पैसा भेजा जाता था, जब ये अमेरिका गए थे पढ़ने के लिए तो इनको पैसा यहाँ से भेजा जाता था, बल्कि वो वहीं पे मजदूरी करके, कभी होटल में बर्तन धो के, ऐसे वैसे बहुत सारे जूता पॉलिश करके, ये सब काम करके वो अमेरिका में पढ़े, ऐसा वो बताते हैं जयप्रकाश नारायण जी। और जब भारत वापस आए पढ़ के तो यहाँ पे वो कांग्रेस में शामिल हो गए, ठीक है। और आगे है, जयप्रकाश बाबू से मिलने बहुत सारे नेता आए और सबने उन्हें एक तरफ लोकतंत्र की शिक्षा दी। बहुत सारे नेता आए, बहुत सारे लोग मिले और सब उन्हें जो है एक तरफ लोकतंत्र की शिक्षा दी और वही लोग जो है ना दूसरी तरफ लोगों को जुलूस को रोका गया और वही लोग जो है ना मतलब एक तरीके से जुलूस को भी रोकने में आ, साथ दिए। और आ, साथ ही साथ आगे कहते हैं, लेखक कहते हैं कि ऐसे लोगों को शर्म नहीं आता आती जो एक तरफ लोकतंत्र की बातें करते हैं तो दूसरी तरफ लोकतंत्र को अपने पैरों से कुचलते हैं। तो ये जयप्रकाश नारायण जी कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर बहुत सारे नेता आए, एक तरफ तो उनको लोकतंत्र की शिक्षा दी और दूसरी तरफ वही लोग जो है ना मतलब जुलूस वगैरह को रोका जा रहा था, रोकने में साथ दे रहे थे। और लेखक कहते हैं कि ऐसे लोगों को शर्म नहीं आती जो एक तरफ लोकतंत्र की बातें करते हैं तो दूसरी तरफ लोकतंत्र को अपने पैरों से कुचलते हैं।
जब वो भाषण दे रहे थे बहुत सारे लोगों को बहुत दिक्कतें हुई थी, बहुत सारे लोगों को मारा पीटा गया, ऐसा मतलब आ, वही चीज के बारे में बोल रहे हैं। और आगे यहाँ पे कहते हैं, आगे यहाँ पे कहते हैं लेखक के कुछ मित्र आ, उनका और इंदिरा जी आ, का मेल मिलाप करवाना चाहते थे। लेखक के बहुत सारे मित्र जो हैं आ, उनका और इंदिरा जी का मेल मिलाप करवाना चाहते थे। लेखक कहते हैं कि मेरा इंदिरा जी से व्यक्तिगत झगड़ा नहीं है, मेरा इंदिरा जी से कोई व्यक्तिगत, कोई पर्सनली हमको उससे झगड़ा नहीं है, आ, बल्कि बल्कि उनकी गलती ग, गलत नीतियों से मेरा झगड़ा है, और जो इंदिरा गांधी गलत नीतियां अपनाती है बस उससे मेरा झगड़ा है, उनसे कोई मेरा पर्सनली कोई व्यक्तिगत झगड़ा नहीं है। लेखक ने कई बार बापू और नेहरू, लेखक ने कई बार बापू और नेहरू जी की भी आलोचना की। लेखक ने बहुत बार बापू और नेहरू जी की आलोचना की। वो बापू को, महात्मा गांधी जी को बहुत कुछ बोल देते थे, लेकिन महात्मा गांधी में ऐसी बरकत थी कि वो उन्हें बैठा के फिर फिर से समझा देते थे। तो मतलब वो बापू के बारे में भी बहुत अच्छे से चैप्टर में बताए हैं। लेखक ने कई बार बापू और नेहरू जी की भी आलोचना की। लेखक कहते हैं कि आज राजनीति में भ्रष्टाचार है जिसका प्रमुख कारण चुनावों की चर्चा है। लेखक कहते हैं कि आज राजनीति में भ्रष्टाचार बढ़ा है जिसका प्रमुख कारण चुनावों की चर्चा है। और ये आप लोग को भी पता है कि आज राजनीति में कितना भ्रष्टाचार होता है। आगे चलिए, आज के लोकतंत्र में जनता को इतना ही अधिकार है कि वह चुनाव करे, मात्र वो चुनाव करे, ठीक है। लोकतंत्र में चुनाव के बाद अपने ही प्रतिनिधियों पर जनता का जो है ना कोई अंकुश नहीं रहता, कोई अधिकार नहीं रह जाता। लोकतंत्र में जब एक व्यक्ति को चुन दिए जनता लोग, उसके बाद वही जनता अगर उससे आ, मतलब वही जनता का कोई मतलब ना है, अंकुश उस पर नहीं रहता, आ, कोई वो जिम्मेदारी लेने के लिए कोई तैयार नहीं रहता। बस वो प्रतिनिधि चुन दिए और वो प्रतिनिधि देख देखने के लिए अब तैयार ही नहीं, लोगों में क्या दिक्कत है <coughs> उसको दूर कैसे किया जाए, ये सब के लिए कोई अवेलेबल नहीं है। लेखक के अनुसार अन्य देशों में प्रेस तथा पत्रिका प्रतिनिधियों पर अंकुश लगाती है, प्रतिनिधियों पर आरोप लगाती है, प्रतिनिधियों पर सवाल खड़े करते हैं। बहुत दूसरे देश के जैसे बात किया जाए तो उसमें क्या होता है कि जो भी प्रेस और पत्रिका होती है वो प्रतिनिधियों पर अंकुश लगाती है, सवाल खड़ा करती है, लेकिन हमारे देश में इसका बहुत अभाव है। अंततः हम कह सकते हैं, अंततः हम कह सकते हैं कि जयप्रकाश नारायण जी का यह भाषण जो है ना वाकई एक शानदार भाषण है, वाकई एक बहुत ही जबरदस्त भाषण है जो उन्होंने पटना के गांधी मैदान में दिया। तो ये जयप्रकाश नारायण जी की ये कुल मिला के ये मतलब <clears throat> जो संपूर्ण क्रांति पाठ है इसका सारांश हुआ, ठीक है। अगर आप एज it is अगर आप अपने एग्जाम में लिख देते हैं तो यकीनन आपको बहुत ही अच्छा मार्क्स मिलेगा, नो डाउट, कहीं से कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आप बस आप क्या करिएगा, इस वीडियो को आप दोबारा प्ले करके <coughs> और शुरू से अपने कॉपी में इसको नोट डाउन कर लीजिएगा, बहुत ही अच्छा रहेगा कि आप उसको दोबारा अच्छे से रिवाइज कर सकते हैं। और साथ ही साथ उम्मीदतन आपको ये वीडियो पसंद आया होगा।
अगर पसंद आया है तो इसको नीचे आप कमेंट में बताइएगा इस वीडियो के नीचे कि आपको कैसा लगा, कैसा हम समझाए और क्या हम आपके लिए कर सकते हैं, ये चीज़ भी आप लिख सकते हैं, ठीक है। और बाकी वीडियोस को लाइक और शेयर, साथ ही साथ चैनल को निश्चित रूप से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम आपके लिए ऐसी वीडियोस यहाँ पे रेगुलरली लाते रहते हैं। तो क्या जा रहा है, कर लो ना सब्सक्राइब, अरे कर लो, जाओ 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 करो, हम देख रहे हैं, अभी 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 कर लो, कर लिए, चलो थैंक यू। अभी आ, आज यहाँ पे ये अपना चैप्टर हो गया। आज ही शाम में हम मिलेंगे, जब सब्सक्राइब कर ही लिए हैं तो आज ही शाम में फिर मिलते हैं ना, फिर बात करते हैं। इस चैप्टर को आज खत्म करते हैं, इस चैप्टर में जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस है उसका टेस्ट ले लेते हैं शाम में, ठीक है। और आप लोग देख लेना टेस्ट देके कि मतलब आपको कितना आ रहा है इस चैप्टर से, ठीक है। तो आज यहाँ पे इसी क्ला, इस क्लास को बस हम लोग यहीं पे एंड करते हैं। मिलेंगे अगले क्लास में जिसमें और भी चैप्टर्स जो भी बाकी है तो वो उसको भी कंप्लीट करते चलेंगे। तो मतलब डेली बेसिस पे एक एक क्लास कंप्लीट करते चलेंगे, ठीक है। Tata, bye bye, all the best.